दिस्क्रिप्शन इसमें लिखाता है अब गिंटे तक ये चलता है ठीक है वायर बोत है आराम से यहां को पोच जाएगी मतलब हमारे पाच उठायर आराम से एक ही पोच में गुमा गुमा के हो तुछ बटन्स है यहां से आप प्लस माइनस कर सकते हो आप प्रेशर को इसके पहले मेरे पास और एक इनिकेटर था तो वह जल्दी बहुत जल्दी भी ने जादा यूज नहीं करता है क्योंकि थोड़ा थोड़ा है प्रेशर बढ़ना हो तो हमें वह चींटुपले पिंटुपले को जमते में हम इसे यूज करते हैं यह वाला बहुत ही बढ़िय है थोड़ा बढ़ा भी है और यह 20 मिनिट तक आप इसको चला सकती है तो सोची 20 मिनिट चलाने के बाद भी आते से अच्छे से यूज करते हैं जादा कभी पढ़ते में पढ़े हम अच्छे नहीं लगती इसे बाजी कर देते हम यह इंप्लेटर अब इतना भी है लाइट इसका कंप्रेसर वागरे थोड़ा अच्छा अभी इस पर डिस्क्रिप्शन इसमें लिखा था आदे गंटे तक चलता हम इसे आदे गंटे तक अभी तक चला है नहीं एक साल का वारेंटी है ट्राइ कर सकते हैं पर मैंने जित्ते बार भी इसमें हवा बरी है मैंने 28 से इसका और यह बहुत काम आने वाला है कि हमारे गाड़ी सब फोर मी तरह है हमें चारो टायर पांचो टायर को जो वायर आने चाहिए उतनी वायर इसमें से आपने मिलेगा तो ऐसा कुछ यह प्रोड़क्ट रहने वाला है आपको चलिए दिखाता हूँ इसका थोड़ा प्र बाकि जब हम प्राक्टिकल करेंगे तभी देखने तो आपको इसमें कुछ यह एक साथ मिल जाते हैं जो अलग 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 कनेक्टर्स के साथ आप इससे कनेक्टर सकते हो जो श्राडर वाला प्र फोटा सा जो डिग अपलान में से साइटल में यह लग जाएगा ठीक है ए इसे टेस्ट मिलाते हैं देखते हैं कि इसे कैसे लगाना इसको निकाल लेता हो और यह लंबी वायर को जरा फुलने में पुला टाइम लगीगा तो पीछे का अभी फिलाल हम टायर टेस्ट कर रहा है बढ़ने लिए यह सबसे लंबा वाला हमारे प्रग वायर पोट है आरा है यह एक माइन कि भट उना हम पम स्पेट लेग व्याव शोडै ढ़र कना है हो दर कोई का तुछा पास यह एक फिली है घुंधा को चांब आ हम इससरे वाकोंग निकालके ले ईससे हमारे पोट है आरा कुंध को शेके लेग से टुची सेकन लगा देकि औरना न एसरी से खोलते हैं तीक से खोलना है और हाँ मेरे पास एक एडिशनल एक्स्टरनल प्रेशर गेज भी था जो मैं काफी साल से यूज करना देखिए इसके पर का अच्छा का सा रबबर भी खाला है और अभी भी चलता है और बहुत सही वाला है और गाड़ी शुरू करना मत यहां को बडिया यहां से आप क्लस माले कर सकते हैं उसे कुछ करने वाला है और यहां को कुछ बड़ने कीश. यहां से आप प्लस माइनस कर सकते हो आप प्रेशर को कर सकते हो तर्टी फूर अभी भर करता हूं और यह इंप्लेक्ट करने वाला पाई यह भी बहुत ही लंगा है और यह सच में बहुत ही अच्छा होगा कि देखिये नीचे फूट स्टेप पर रखके इसको यहां पर तो आप तो इसमें एयर फील करने में कोई भी परिशानी नहीं बहुत है और यह बहुत ही बढ़िया प्रोड़क्ट है सच में यह बहुत ही अच्छा था कि पहले वाला जो रैस्की टेक पाव में फोटो दिखा हूं रैस्की टेक से कोई एक बढ़ाई प्रोड़क निकला चलिए इसको शूरू करते हैं और देखते हैं कि इतने टाइम तके बर देता है मेरा क्यामरा बंदे चुका है इसलिए मैं ठीक से इसको बठानी का चलिए करिया टायर अपनो बर लेते हैं उसका देखते कितना 30 है लल 30 है हमें 43 बरना है यह 30 प्रेशर है चलिए इसको सेट क कर लेते पुड़ा जादे ही बर्वे कि 0.5 एक्षर ही कर लेते जैसे आप इसको करते हो आपको आपको एकजाक प्रेशर बठा दिखा देखे है और आपको मैं टेस्ट भी करके दिखाँगा कि यह इपरफिर प्रेशर है यह त्रफिर प्रेशर है जोगे 30 है 3.5 आयर बेग तो मुआ बहुत है सब्सक्राइब कर दिया तो वहां भाल वह ची सही है 34 सब्सक्राइब में 33 ना 3 PSI बर गया चलिए विए भी आम हमारे जेट से चेकर करते कि हमारे जेट कि इतना सही बतादा 32 तो थोड़ी बहुत हवा निकल दूए हमें चेक करने में 32 और यह था कि पूलता है कोई बात नहीं, एक दो PSI आज होने ही बाला है, यह से भी महीं नहीं नहीं हमारे तो आशा गरता हो कि आपको यह वीडियो बहुत पसंद आया रहे तो प्लीज यह वीडियो को लाइक कर देना शेर करना, कमेंट कर देना और अगर आपके पर्चिस करना हो तो Amazon से जाके पर्चिस कर देना, मेरा अफिलेशन नहीं बंदे का है चलो मुझे और फिर किसी अगले नहीं वीडियो में, प्लीज लाइक बटन और शेर श्रप्ताइब बटन इस वीडियो के दिए दावादने करें थांक यू धन्यों अधनि वादे